यूपी की विधान सभा में योगी आदितनाथ और अखलेश्यादों के बीच की तजबीरे बताती हैं कि ना सर्फ राजनीतिक तौर पर बलकि व्यक्तिकत तौर पर भी दोनों के बीच कैसी टशन है लेकिन टशन को धक्का उस वक्त लगा जब सपानेता ने योगी बाबा के एक नेता की बुरी तरह पिटाई कर दी पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है लेकिन माफियाओं और अपराधियों पर शिकंजा कसने के महायुत पर निकले योगी आजितनाथ ने शक्स पर ठपड बरसा रहा है एक नहीं दो नहीं चार नहीं बलकि ताबर तोड ठपड बरसाये जा रहे हैं लेकिन मार खाता हुआ ये शक्स को याम शक्स नहीं है बलकि ये बीजेपी नेता और गौरी गंज नगरपालिका से बीजेपी की प्रत्याशी रश्मी सिंग के पती दीपक सिंग है और पीटने वाले शक्स का नाम राकेश प्रताप सिंग है जो की गौरी गंज के विधायक है वारल वीडियो में सपा विधायक राकेश सिंग और उनके साथ ही गौरी गंज ठाना परिसर के अंदर नगरपारिका अधिश्पत की बीजेपी उमीद्वा रश्मी सिंग के पती दीपक सिंग की पिटाई करते नजर आ रहे हैं इस दौरांट पुलिस के साथ लोग छोख होती है तो सपा विधायक पिस्टल निकाल लेते हैं उसके बास सपा विधायक कहते हैं पिस्टल निकाल कर खुद को गोली मार लूगा अब सपा विधायक का ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है एक बार आप पूरा वीडियो देखिए देखिए विधायक जी पहले पिस्टल निकालते हैं सोचते हैं कि पुलिस वालों को डरा देंगे लेकिन कुछ ही सेकेंड में शायत उनको खोश आ जाता है कि आरे यहां तो बाब हुआ वारल होते वीडियो के बीच ना सिर्फ यूपी में कानून विवस्था पर सवार उठने लगे तो कि सवार इस चीज को लेकर भी उठने लगे कि कानून विवस्था को हाथ में लेने वाला कोई और नहीं बल्कि अकले शादों की पार्टी का ही नेता है वही अकले श का जरूर योगी सरकार ने यूपी पुलिस ने सफा विधायक के बाप भाई चाचा सब पर एक के बाद एक ताबर तोड मुकद में दर्श किये बतारे कि दीपक सिंग की शिकायत पर पुलिस ने गौरी गंज से तीन बार के विधायक राकेश सिंग और तेरा अन्न के खिल के लिए फटकार लगाते हैं या फिर योगी आज इतनात पर ही सवाल खड़े करते हैं